हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Apollo Tyres के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 318.25 है और इसका 52 वीक हाई 321 है और इसका 52 वीक लो 165.25 है। देखिए दोस्तों, Apollo Tyres जो है हमें ऑलमोस्ट 52 वीक हाई के पास कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं टेक्निकल एनालिसिस और इसका ओवरव्यू फोरकास्ट भी चेक करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, मैंने इसको ट्रेडिंग व्यू वेबसाइट पे ओपन कर लिया है। टाइम फ्रेम की बात करेंगे तो वन डे टाइम फ्रेम में जो है हम इसको देख रहे हैं। अगर हम थोड़ा सा इसकी हिस्ट्री देखेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो जून 2022 में इसने लो लगाया था 169 का, फिर यहाँ से लो लगाने के बाद में जून मंथ से लेके अब तक जो है हमें बहुत ही बढ़िया रैली इसमें देखने को मिल चुकी है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट मेजर रेजिस्टेंस लेवल हुआ करता था, ऑलमोस्ट यहाँ पे आप देख सकते हो 300 से लेके 304 तक का, मतलब कि चार पॉइंट्स का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन था। स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम इसी लेवल पर आने के बाद में यहीं से हमें रिजेक्शंस देखने को मिल चुके थे, लेकिन फाइनली जो है हमें यहाँ पे 28 नवंबर को जो है इसका ब्रेकआउट देखने को मिला। ब्रेकआउट होने के बाद में ऑलमोस्ट ब्रेकआउट यहाँ पे सस्टेन भी कर रहा है। यहाँ से स्टॉक जो है ऊपर जाते हुए भी हमें यहाँ से दिखाई दे रहा है। अगर आप फ्रेश बाय का प्लान करते हो या स्टॉक को पहले से ही आप बाय करके होल्ड कर रहे हो तो यहाँ से जो है बहुत ही अच्छे लेवल पे कारोबार कर रहा है। यहाँ से हमें और भी ऊपर के लेवल जल्द ही इसमें अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि ये वाला जो ब्रेकआउट था बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि तीन बार इसको अटेम्प्ट कर चुका था यहाँ से इसको ब्रेक करने के लिए, लेकिन फाइनली हमें यहाँ पे ब्रेकआउट मिल चुका है। अभी देखिए, अगर आप फ्रेश एंट्री का प्लान प्लान करते हैं तो इसके नीचे का एसएल लगा के ही आप यहाँ पे बाइंग साइड प्लान करिए, इसके चलते जल्दी हमें उसमें ऊपर के लेवल अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं। मैं इस पर और एक वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए अभी जो है टारगेट यहाँ पे कोई ऊपर की ओर कोई दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन ऊपर के साइड में ऑलमोस्ट हमें जल्द ही 340 के लेवल भी अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं इसके टिकर टेप वेबसाइट पर, वहां से चेक करते हैं इसका ओवरव्यू फोरकास्ट और लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड भी क्या शो कर रहा है। तो चलिए अब हम चलते हैं टिकर टेप वेबसाइट पर। अब हम आ चुके हैं टिकर टेप वेबसाइट पर। सर्च बॉक्स में कंपनी का नाम सर्च करने के बाद आपको लेफ्ट साइड कंपनी का नाम शो करेगा और उसके नीचे इसकी करंट प्राइस भी शो करेगी। इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करेंगे तो current price is less than the intrinsic value. इसकी करंट प्राइस जो है इंट्रिंसिक वैल्यू से भी कम है, जो कि हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट है। और ये R O E versus F D rate की बात करेंगे तो बैंक एफडी रेट से कम रिटर्न हमें इसमें जनरेट होते हुए दिखाई देते हैं। डिविडेंड की बात करेंगे तो हमें जो है बहुत ही अच्छा और अट्रैक्टिव डिविडेंड देखने को मिलता है। Entry point, good time to consider, stock is not in overbought zone, मतलब आप यहाँ से प्लान कर सकते हो क्योंकि स्टॉक जो है ओवरबॉट जोन में नहीं है। सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या स्विंग ट्रेड के लिए प्लान करते हो तो उसमें नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है उसमें एंट्री बनानी है। तो चलिए अब हम चेक करते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है।
जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 2019 से लेके 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। एज कंपेयर टू 2019, 20 और 21 के हिसाब से जो है 22 में हमें बहुत ही अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है। इसके चलते स्टॉक में जो है हमें ऊपर की ओर बाउंस होते हुए भी दिखाई दे रहा है, फ्रेश हाई बनाते हुए दिखाई दे रहा है। तो चलिए अब हम चेक करते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर भी प्रेस करिए ताकि ऐसे आने वाले वीडियोस के अपडेट जो है आप तक पहुंचते रहें। और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाएंगे तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार कंसल्ट करके ही एंट्री बनाएं। पी रेशियो की बात करेंगे तो सेक्टर पी जो है 143.09 है और स्टॉक का पी जो है 31 है, यानी कि अंडर वैल्यूड स्टॉक है। यहाँ से आप एंट्री बना सकते हो। फोरकास्ट चेक कर लेते हैं, एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। 27 एनालिस्ट हमें यहाँ पे 70% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। तो इसके चलते अभी यहाँ से स्टॉक और भी ऊपर की ओर जाते हुए हमें दिखाई दे सकता है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपना स्टॉप लॉस याद रखिए ही उसमें एंट्री बनाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस यूट्यूब चैनल के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।